ट्रकों की हर्ताल ने बढ़ाए सब्जियों के दाम दो दिनों से नहीं चल रहे ट्रक All India Motor Transport Congress के आहवान पर ट्रकों के पहिये दो दिन से थमे हुए हैं रास्ते में खड़े जिन च्रकों में सब्जियां लदी हुई थी या तो अप सडने की स्थिती में पहुट चुकी हैं या फिर सब्जी का होलसेलर अपने छोटे-छोटे साधनों से सब्जी की आपूर्ती फिलहाल अपने ठीहे में करा रहे हैं लेकिन शेहर में सबजी की जितनी मांग है उस हिसाब से सबजी की आवाक ना होने से आज रेट 20-25 फेजदी तक बढ़ गए हैं अगर एस्थित एक दो दिन और रही तो निश्चित तोर पर रिवावासियों को 2-3 गुना महंगी सबजी खरीदने के लिए मजबूर होना पड़ेगा हमारे सूत्रों ने बताया है कि अभी हर्ताल खत्म होने के आसार नहीं है क्योंकि केंडर सरकार ट्रक वालों की मांगों से सहमत नहीं है अलबता हर्ताल से सबसे अधिक असर और नुकसान सबजी पर ही पढ़ने वाला है क्योंकि टमाटर के अलाबा और हरी सबजियों की सप्लाई बाहर से ही हो रही है उधर ट्रक एसोसियेशन के सदस से लगाता ट्रकों का संचालन रुकवाने का प्रयास करते देखे गए हैं आज हम लोग इस भुईया बाबा धाबा से ट्रक जक्का जाम के लिए खड़े हुए हैं क्योंकि अंतर राष्टी हरताल है और इसमें हमारा पूरा भारत देश चक्का जाम कर रहा है जिसमें हमारे ट्रक एसोसियेशन के कांग्रेश ने यह निर्ने लिया है कि 20 जुलाई से अनबरत जब तक हमारी मागें पूरी नहीं हो जाती तब तक हम लोग चक्का हिलने नहीं देंगे हम लोग खुद मोटर मालिक बेपसाई हैं हम लोगों को खुद परसानी का सामना करना पर रहा लेकिन हमारे साथ साथ जो मोटर भाई बंधु हैं उनको भी परसानी का सामना जहेलना पर रहा लेकिन इस हरताल से निश्चित तोर पर कहीं न कहीं हम लोगों को सफलता मिलेग कर दो गो कि तूपना हुआ कर दो कि अजय दो जड़ कि अज़ हो तो कि अजय को वारा बड़ा है